हाँ जी दोस्तों, तो एमएल इंटरव्यू सीरीज के अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देख लो जी, आपके सामने लिखा हुआ है, बड़ा फंडामेंटल क्वेश्चन है, supervise learning versus unsupervised learning versus reinforcement learning. बड़ा ही बेसिक मुद्दा है, फंडामेंटल मुद्दा है। एग्जांपल के साथ आपको मैं बताने वाला हूं, रियल लाइफ एग्जांपल के साथ, जिससे कि आपको ये बहुत अच्छी तरह समझ में आ जाए। शुरुआत करते हैं, सुपरवाइज लर्निंग क्या बवाल है, सुपरवाइज लर्निंग क्या चीज है। वैसा ही चीज है जैसा उसका नाम है। लर्निंग तो होने वाली जी, आपके मॉडल की लर्निंग तो होगी, लेकिन किस फैशन में? सुपरवाइज्ड फैशन में। सुपरवाइज का मतलब क्या होता है जी, देखो यहां पे आपको इनपुट के साथ साथ आउटपुट ये पेयर देखने को मिलने वाला है, यानी कि आपका लेबल्ड डेटा वहां पे मौजूद होने वाला है। आप बात समझो, टारगेट डेटा समझ लो, लेबल समझ लो, वो वहां पे मौजूद होगा आपको बताने के लिए कि रिस्पेक्टिवली अगर ये इनपुट है तो उसका क्या आउटपुट है। ये एक्चुअल होता है, ये एक्चुअल होता है। और जो हमारा मॉडल ट्रेन होने के बाद प्रिडिक्ट करता है वो प्रिडिक्टेड आउटपुट होता है, ये एक्चुअल आउटपुट होता है। ये भी दो डिस्टिंग्विशिंग पॉइंट है। साथ ही साथ एक और एनालॉजी अगर आपके साथ शेयर करूं तो सिर्फ क्वेश्चंस ही नहीं गिवन होते, क्वेश्चंस के साथ साथ आंसर भी गिवन होते हैं। तो जो भी आपके डेटा सेट्स के रिकॉर्ड है ना, जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं, वो आपके क्वेश्चंस हैं। और बेसिकली इस क्वेश्चन का क्या आंसर होना चाहिए वो आपके रिस्पेक्टिवली वाई यानी कि रिस्पेक्टिव लेबल्स हैं, वो आपके आउटपुट डेटा, टारगेट डेटा है। ये आपको यहां पे अंडरस्टैंड करना है, समझना। एक सिंपल एग्जांपल देता हूं। Let's consider आपका जो मॉडल है, ठीक है, उसे भैया ट्रेन करना है to classify in between let's say cat and dog, ठीक है, कैट और डॉग के बीच में भैया डिस्टिंग्विश अपने को करना है। तो उसको क्या करेंगे अपन, डेटा दे देंगे। अब जो डेटा होगा वो कुछ इस फैशन में डेटा होगा, यानी कि सुपरवाइज्ड, यानी कि यहां पे आउटपुट, यानी कि यहां पे लेबल, यानी कि यहां पे टारगेट डेटा मौजूद होगा। यानी कि आपके पास let's say ऐसे दस हजार इमेजेस है और दस हजार इमेजेस के साथ वो जुड़ा होगा आंकड़ा, जैसे कि वन का आंकड़ा जुड़ा है, जीरो का आंकड़ा जुड़ा है, वन का आंकड़ा, तो ये वन बताता है कि ये इमेज डॉग की है, ये जीरो बताता है कि ये इमेज भैया कैट की है, ये वन बताता है कि डॉग की है, जीरो बताता है कैट की है। तो ये क्या हो गए, ये आपके हो गए भैया लेबल्स, ये आपके हो गए लेबल्स, और ये इनपुट है जो कि आप इसको दे रहे हो। अब इसके बीच में कनेक्शन फाइंड करने की कोशिश करता है वो, इसके बीच में रिलेशन फाइंड करने की कोशिश करता है, उसके बेसिस पे जो है अगली बार, अगली बार अगर मैं कोई उसे इमेज प्रोवाइड करूं, लेट से वो ट्रेन हो चुका है आपका, ट्रेन वो सक्सेसफुली हो गया, ठीक है। अब अगर मैं इसको एक इमेज प्रोवाइड करता हूं तो अब ये इमेज को देखने के बाद जो है फाइनली मुझे प्रिडिक्शन देगा एक तो वन या जीरो, यानी कि भैया डॉग है या कैट है। आप बात समझ पा रहे हैं। इस प्रकार से यह सारा तामझाम जो है सुपरवाइज लर्निंग में चल रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, Unsupervised लर्निंग। तो ऑब्वियसली बात है इसका उल्टा होना चाहिए। अनसुपरवाइज मतलब यहां पे इनपुट के साथ आउटपुट नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, ये बात समझो। यानी कि ये डेटा आपका लेबल्ड नहीं है, this is not a labelled data. यहां पे टारगेट या लेबल्ड ऐसा डेटा नाम की चीज आपको देखने को नहीं मिलेगी, यहां पे सिर्फ आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, आंसर नहीं। ये सिंपल सी बात आपको समझनी, ये एनालॉजी जो आपको समझनी है ताकि बड़ा आसान लगे यार आपको चीजें जानने भी। यहां पे ना सिमिलैरिटी अपन देखते हैं। यहां पे फॉर एन एग्जांपल भैया मैं एप्पल ले लेता हूं, ठीक है, ये एप्पल मैं दो कंसिडर करता हूं, दो टाइप, दोनों तो एप्पल ही भैया, लेकिन यहां पे अगर आप देखेंगे ये रेड एप्पल है, ये ग्रीन एप्पल है। ये क्या है भैया, रेड एप्पल है, ग्रीन एप्पल है। अब ऑलमोस्ट देखा जाए तो एप्पल एप्पल ही है, लेकिन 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 डिसिमिलैरिटी क्या है? कलर, दोनों का कलर अलग है। तो अगर कलर अलग है तो मैं इन दोनों के अलग अलग, गौर से सुनना भी क्या बोल रहा हूं, कीवर्ड है ये, इन दोनों के अलग अलग, लेट्स से मेरे पास बहुत सारे एप्पल्स हैं, तो इन दोनों को अलग अलग क्लासेस में मैं बांट सकता हूं, अलग अलग ग्रुप्स में मैं बांट सकता हूं, अलग अलग क्लस्टर्स में मैं बांट सकता हूं, और यही चीज अनसुपरवाइज्ड लर्निंग में की जाती है। बात समझ रहे हो? लेट्स से आपके पास थाउजेंड ऐसे एप्पल्स हैं, तो based upon this dissimilarity, ये जो डिसिमिलैरिटी कलर की, कि इसका कलर अलग है, इसका कलर अलग है, बाकी फीचर्स तो सिमिलर आसपास ही आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि दोनों एप्पल है, लेकिन कलर जो है उसके बेसिस पर अपन क्या कर सकते हैं, ये इधर ये इधर। अब होगा क्या कि ये रिस्पेक्टिव वाले जो क्लास या ग्रुप या क्लस्टर के एप्पल्स रहेंगे, इनमें सिमिलैरिटी क्या रहेगी, इनमें सिमिलैरिटी क्या रहेगी कि वो एक ही कलर के हैं, रेड। और यहां के जो रिस्पेक्टिव एप्पल रहेंगे इस क्लास के, इस ग्रुप के या क्लस्टर के, बेसिकली उनके अंदर सिमिलैरिटी क्या रहेगी, क्या सिमिलर फीचर रहेगा, दैट इज उनका कलर, दैट इज ग्रीन. ये बात आपको जाननी है, समझनी है, सिंपल सा मुद्दा है। इस तरीके से सारी प्रक्रिया जो है वो हो रही है। जैसे कि भैया इसमें अगर हम देखें सुपरवाइज लर्निंग में तो रिग्रेशन वाला फंडा चलता है, अपना क्लासिफिकेशन वाला फंडा चलता है। रिग्रेशन इन केस जहां पे रियल या कंटिन्यूअस वेरिएबल डाटा आपके पास है, और अगर क्लासिफिकेशन की बात की जाए तो वहां पे आपको भैया डेटा कैटेगोरिकल दिखेगा, जैसे कि one zero one zero one zero, कुछ इस तरीके से जो है चीजें आपको देखने को मिल सकती है। यहां पे तो भैया वो आउटपुट आंसर वाला तो फंडा ही नहीं, यहां पे सिर्फ आप फीचर के बीच की जो वैल्यूज हैं उन्हीं में सिमिलैरिटी मापोगे और उसके बेसिस पे देखो ये सारी चीजें आपके समक्ष जो है आ जाएगी। Clustering, K means clustering, agglomerative clustering, ये सारी भैया आपको अनसुपरवाइज्ड लर्निंग के अंदर टेक्निक्स, एल्गोरिदम्स देखने को मिल जाएंगे। आगे बात करते हैं सबसे इंटरेस्टिंग वाले फंडे की, Reinforcement Learning. भैया ये ना आपका सुपरवाइज्ड में आता है, ये ना अनसुपरवाइज्ड में आता है, ये अपना अलग ही खेल खेलता है, ये अलग ही खेल खेलता है। जैसा खेल भैया हम बचपन में खेला करते थे, है ना, मतलब यार थोड़ा सा भूख लगी है तो हम क्या करते थे, what we used to do, हमारे सामने वहां पे दिख रहा है, हम यहां बैठे और थोड़ा सा ना दस मीटर के अंतर पे हमारी जो दूध की बोतल है वो वहां पे पड़ी हुई है। तो अपन क्या करते थे, टेक्निक लगाते थे, रोने लगते थे, रोने लगते थे, एकदम गंदा वाला, एकदम रोने, एकदम चिल्लम चिल्ली वाला रोने लगते थे। लेकिन भैया कोई अगर आसपास ना हो तो अपना रोना सुनता ही नहीं था, तो अपने तो एफर्ट वेस्ट चले जाते थे। अपना कहना था कि मैं रो रहा हूं क्योंकि मेरे को भूख लगी तो बॉटल लाके मेरे को दो, ये अपना रहता था। लेकिन ये तो एक्शन फेल हो गया, ये जो मैंने एक्शन किया अभी चिल्लम चिल्ली का रोने का, ये एक्शन फेल हो गया। फिर अपन क्या करते हैं, अपन नेक्स्ट एक्शन पे आते हैं, क्या किसी और के भरोसे पे रहना, चलो यार अपन क्या करते हैं, क्रॉल करते हैं, क्राई नहीं करते, क्रॉल करते हैं, क्राई नहीं क्रॉल करते हैं। और जब क्रॉल करते करते जाते हैं तो बॉटल तक तो खुद ही पहुंच गए, तो लो भैया मुझे मिल गया रिवॉर्ड। यही रिवॉर्ड सिस्टम बेस्ड आपका रिस्पेक्टिव Reinforcement Learning चलता है। आप बात समझ पा रहे हैं? यानी कि मेरा जो ये बेबी था बेसिकली, ये छोटा सा नन्ना सा मुन्ना सा जो बेबी था, ये क्या था, इसे अपन कहते हैं अपना एजेंट। ये मेरा एजेंट होता है, ओके, और उसके इर्द गिर्द भैया ऑब्वियसली एनवायरनमेंट है। अब उस एनवायरनमेंट में उसने क्या किया, एक एक्शन किया, कौन सा, क्राइंग वाला एक्शन किया, ओके। लेकिन क्या वो मोस्ट ऑप्टिमल एक्शन था, सही एक्शन था? नहीं, उससे तो भैया कुछ इतना कुछ खास मिला नहीं। तो अगली बार से वो बच्चा भी समझ गया कि रोने से कोई फायदा नहीं है, रोने से खाना नहीं मिलने वाला भैया, मतलब वो अगर सामने चीज होगी तो तुरंत अपने पास नहीं आएगी। तो अच्छा ठीक है, इसमें रिवॉर्ड नहीं मिला, तो फिर क्या करना चाहिए जी, तो फिर एक ऐसी चीज करना चाहिए जिसमें रिवॉर्ड मिले। तो उसने क्या किया, क्रॉल करना शुरू किया। तो देखो कुछ इस तरीके से जो है वो क्रॉल कर रहा है, क्रॉल करते करते जा रहा है और भैया यहाँ पे दूध की बोतल पड़ी हुई है और वो फिर दूध की बोतल उसको मिल जाती है। आप बात समझ पा रहे हैं? तो अभी क्या हुआ कि हाँ मैंने ये एक्शन परफॉर्म किया तो मुझे भैया खाना मिल गया। तो यानी अब अगली बार से जब उसको वो दिखेगा, भूख लगेगी, तो वो खुद भैया क्रॉल करने का एक्शन इंप्लीमेंट करेगा, क्योंकि उसको पता है उसको उसका रिवॉर्ड जो है ये वाला होता है, रिवॉर्ड मैक्सिमाइज करना है। यही प्रयत्न Reinforcement Learning में अपना रहता है कि अपना जो एजेंट है वो रिस्पेक्टिवली एक्शन परफॉर्म करता है एनवायरनमेंट पे, और उसका जो फीडबैक है, उसका जो रिस्पॉन्स है, उसके बेसिस पे अपने अगले मूव जो है, नेक्स्ट स्टेप्स जो है, in case to maximise the reward, वो इंप्लीमेंट करता है। अपने अगले स्टेप्स उसी के ऊपर निर्भर रहते हैं कि मुझे रिवॉर्ड मैक्सिमम चाहिए। आप बात समझ रहे हैं? और उसमें भी भैया रिवॉर्ड पनिशमेंट का फंडा कैसे चलता है कि अपना छोटा सा बच्चा है, है ना, अपन क्या चाहते हैं कि उसको आग से, इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस से, स्टोव से थोड़ा दूर रखे, है ना। तो अपन कैसे करते हैं, अगर वो उसके पास जाने लग गया तो अपन डांट फटकार लगाते हैं, हम्म, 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 अपन डांट फटकार लगाते हैं, सही बात है कि नहीं? तो वो थोड़ा डर जाता है, उसको ऐसा लगता है अरे यार मेरे को पनिश कर दिया यार, शायद मुझे ये एक्शन नहीं करना चाहिए। बात समझ में आ रही है, मेरे को ये एक्शन नहीं करना चाहिए। अगर वो रिस्पेक्टिवली कोई अपने घर में गेस्ट आते हैं तो अपने पेरेंट्स कैसे बोलते हैं, बेटा नाच के दिखाओ, बेटा अंकल को आंटी को नाच के दिखाओ। तो अगर वो नाच के दिखाते हैं तो फिर अंकल आंटी चॉकलेट देते हैं, यानी कि रिवॉर्ड मिल रहा है, कनेक्शन बिल्ड हो जाता है, सेट हो जाता है। और मैक्सिमाइज करने के लिए रिवॉर्ड, आप कोई भी घर में आए हम पहले नाच के दिखाते हैं ताकि भैया चॉकलेट मिल सके। आप बात समझ पा रहे हैं? ये होता है आपके Reinforcement Learning का फंडा, जो बड़े डिटेल में मैंने आपके सामने पूरा उत्तर जो है पेश कर दिया। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वाचिंग this video.